का आहलो बच्चो कैसे हो आप सब तो आप लोग जी सत समझ céu आरी नहीं स्टुण कि उचका है तो हम लोगे वोग शेक्षिद कंबिनेशन होगाया प्रावर के उप्र हम लोग ने आपको थेयृटेटिकल सब करेक्षेट कर दिया वक कर रहा है कितने टाइम में वही उसकी पावर थी, इसकी हमने ऐसा यूनिट निका ली थी वाट, अधर यूनिट थी हमारी जूल पर सेकेंड, इसके हम लोग ने अराउंड तीन फॉर्मुलेज डेराइफ किये थे, पावर के वोल्टेज के और रेस्टेंस के टम्स में, क् देखिए, अब हमारे एक पहला नियुमेरिकल है, पावर के उपर, वोल्ट विल बी धी करेंट ड्राउन बाई लेक्रिकल बल्ग और 40 वोल्ट, वैन इडिस कनेक्टेट तो सोर्स ऑफ 220 वोल्ट, तो सबसे पहला काम हमारा गिवन चीज़ें नोट करते हैं, हम लोग, सबसे उनिट से पता कर सकते हैं, वोल्ट दे रहे हैं, वोल्ट की उनिट होती है, वोल्ट की उनिट होती है, 220 वोल्ट, करेंट के बारे में पूछ रहा है, तो बड़ा सिंपल निमेरिकल होने वाला है, पावर है, वोल्टेज है, करेंट की वेल्यू फाइंड करनी है, तो पावर equals to formula हमने पढ़ा था V multiplied by I ठीक है students तो यहां से I की value क्या होने वाली I equals to P upon V power की value डालती जीए 40 divided by 200, 20, 0 से 0 cancel out, 2 2 जा 4 2 11 जा, तो around 2 divided by 11 करेंगे तो हम लोग something 0.18 answer आने वाला है 0.18 ampere तो देखिए हम लोगों को power given थी, voltage given था current की value find करने के लिए बोल रहा था current की value find कर लिए बड़ा simple सा numerical था, second numerical पर आते हम लोग ले लाए लेवा लोगः लेखिगे, की radio की लज़ास में लोगकी लेखिए लेखिए हम लेखिए लेखिए ले लेखिए तो देखिए इस्टुएंट्स यह हमारा कुछ निमेरिकल है एन एलेक्ट्रिकल बल्ब रेक्टेद 220 वोल्ट एंड हंडेड वॉर्ट उसका वोल्टेज सोर्च क्या दिया हुआ है 220 वोल्ट पावर कंजम्चन है यह थोड़ा सा टिपिकल निमेरिकल होने वाला आप लोग लिए और थोड़ा सा कॉंसेप्च्छ एगर आपके तो निमेरिकल बड़ा अच्छे से आप आसानी से सॉल्फ कर लोगें एक एलेक्ट्रिकल एप्लाइंस के बारे में बात की जा रही है जो कि अगर 220 वोल्ट की सप 110 वोल्ट पर कनेक्ट करें समझ रहे हैं मेरी बात कि इस बार सप्लाई 220 वोल्ट की नहीं होने वाली इस बार होनी 110 वोल्ट की तो बता उसके अंदर पावर कितनी कंजम्शन होगी तो इस टैप के निमेरिकल के अंदर आपको एक कॉंसेप्ट बड़े अच्छे से क्लियर हो जहिस कि अगर यह मैंना एक अगर इनिशली 220 वोल्ट को मैं ऑपरेट करा रहा हम समझदे हो में इसके अंदर कुछ रेजिस्टेंस तो होने वाला है तो अगर यह 220 वोल्ट की जगह 110 वोल्ट पर operate करूँगा तो भी इसका resistance same रहने वाला है resistance के अंदर कोई भी change नहीं आएगा तो resistance common हुआ हमारा तो it means सबसे पहले हमें अगर यहां से resistance पता पढ़ जाए तो हमें numericals कुछ न कुछ clue मिल जाएगा और आसान हो जाएगा तो ठीक है गिवन चीज़े नोट करते है पहले गिवन क्या है हमारा voltage गिवन थी 220 वोल्ट ठीक है और हमारा power कितना गिवन है इस्ट्वेंट्स पावर है हमारा 100 वोल्ट ठीक है तो देखिए हमारे पास 3 formula थे power equals to सबसे पहले vi था ठीक है उसके बाद power का formula निकल गया है था हमारे पास i square r और एक power का formula निकल गया है था v square over r ये तीन formula जाये थे हमारे पास तो चेक करते हैं कि कौन सा formula हमारा satisfy हो रहा है पहला वाला power equals to vi power है v है i की value calculate कर रहा है लेकिन i की हमें जरूरत नहीं है i की हमें फिलाल कोई जरूरत नहीं है चलो इसे फिलाल छोड़ते है इसमें भी आई है i की हमें calculate करना है resistance तो मुझे तीसरा वाला formula सबसे सही लगा क्योंकि इसी के अंदर resistance की value है और दो values मुझे पता है यहाँ भी देखिए आप इन दोनों में से confuse होने वाले हो कि कौन सा formula हम लोग use करें तो अगर मैं इस formula की बात करूँ तो देखिए इसमें r calculate करना है आपको ठीक है i की value आपके पास नहीं है तो दो unknown variables होगे तो आप calculate नहीं कर पाओगे अगर तीन variables है तो उसके अंदर से आपको 2 की values पता होने चाहिए तभी आप calculate कर पाओगे values तो देखिए v की value पता है p की पता है r आसानी से calculate कर लोगे तो यह वाला formula मेरा valid है यहाँ पर तो power equals to v square over r तो r की value calculate करूँगा तो formula कुछ ऐसे बन जाएगा r equals to v square over p it means v की value has to end 220 volt 220 220 और square means 220 into 220 divided by power है हमारी 100 0 से 0 cancel out 0 से 0 और 22 into 22 होता है students 484 तो यह answer निकल के आए मेरा 484 ओम यह resistance की value निकल के आई अब यह resistance मेरा circuit में fix रहने वाला यह value change नहीं होगी तो case second की बात करूँ तो case second क्या बोला है उसने यह resistance तो हमारा same रहेगा अब resistance कितना रहने वाला है 484 ठीक है second case में when it is operated on power कितना दे दिया voltage source कितना बता दिया हमारा 110 volt का voltage हो गई हमारी 110 अब उसके बाद पूछा जा कि बताईए power कितनी consume होगी तो देखिए अब कौन सा formula मेरा valid है जिसमें कि मुझे R की value पता है V की पता P find करनी है R P and V देखिए किसमें है पहले में तो नहीं है R P and V इसमें भी नहीं है सिर्फ तीसरे वाले में R P and V तो यही formula मेरा फिर से लगेगा तो formula हो गया power equals to V square over R V की value दे रहे हैं आपको 110 volt square है तो 110 into 110 10 divided by R की value of 48 ठीक है तो चेक करते हैं देखिए किस से के तो यह हमारा formula रख दिया हमने sorry students mistake हो गई resistance हमारा 484 है तो देखिए अगर मैं इसे cancel करूँ तो 11 से अगर cancel करूँ तो 11 4 जा 44 11 4 जा 44 यह पूरा 11 से 44 टाइमस जाएगा 11 बन जा 11 और 0 का 0 11 4 जा 44 11 10 टाइमस तो क्या बचाएगे 10 टेंस हा 100 divided by 4 4 25 टाइमस यह इट मीन्स हमारी पावर निकल गया ही 25 वाट तो देखिए question हमारा क्या बोला गया था हमे an electrical appliance और electrical bulb rated 220 वोल्ट and 100 वाट when it is operated on 110 वोल्ट then power consume एक electrical appliance है initially वो 220 वोल्ट की supply पे connect किया गया है जब 220 वोल्ट की supply पे connect किया जाता है तो वो जो power consume करता है वो कितनी है 100 वाट तो इसके अंदर हमसे question बोला गया कि अब अगर इसे 220 वोल्ट की जगा 110 वोल्ट पे हम लोग connect करते हैं समझ रहे हैं मेरी बाद आप इस बार इस बार हमारा voltage source 220 वोल्ट का नहीं होने वाला 110 का होने वाला है तो पूछा जा रहा कि बताइए उस case में power कितनी consume की जाएगी तो अगर step का numerical आपको देखने के लिए मिलता है तो उसके अंदर एक common चीज जो वो होती है वो है resistance वो कभी भी change नहीं होता तो हमने यहां से resistance calculate कर लिया अपना गिवन चीज नोट करी power का formula लगा है power equals to 20 square over r r की value यहां से निकल गया ही 484 ohm तो second case में भी resistance यही होने वाला है क्योंकि resistance के never be change क्योंकि appliance change नहीं किया गया गया ना conductor तो वो ही अभी भी तो resistance 484 voltage गिवन थी power calculate कर लिया तो 25 watt तो आप लोगों को यह दोनों numericals अच्छे से समझाये होंगे कुछ और अच्छे numericals हम लोगों आपके लिए लेके आएंगे next videos में thank you